प्रिध्वी, आकाश, जल, अगनी, हवा ये सारे पंच भूतों को भगवान ने सारे प्राणियों को एक समान दिया है। नाटने के लिए इनसान जानुवर बन जाता है। प्रिध्वी, आकाश, जल, आकाश, जल, आकाश, बन जानुवर बन जाता है। झाल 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 हलो कौन थोड़ा जोर से बोलिये सुनाई नहीं दे रहा है हाँ आप सुनाई दे रहा है चलिए बोलिये क्या मर्डर हुआ है सार झाल सार यहाँ पर एक जिन्दा है सार सार यहाँ पर एक जिन्दा है सार आस तक तेरे उपर कोई कंप्लेंट कोई केस दर्ट और आज तुने इतना बड़ा कांड कर दिया विश्वास नहीं होता इसका मतलब या तो तु बहुत भोला इंसान है या फिर तु बहुत जादा चालाक है इससे पहले कि इस केस के बारे में तुस्से बात करूँ तुझे मेरे बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए कर दो आज़ कि कोंइए रहा हुआ है कि भारे बंदा करती हेलो ब्रदर्स और सिस्टर्स आप सबको एडवांस में हैपी दिवाली अक्षरा मेरी बेहन है मेरी बेहन मतला अब तुम सबकी बेहन जो यह भूल जाएगा मैं उसे याद दिलाओंगा जैसे इसे याद दिला रहा हूं जाहे उसने जो भी किया हो लेकिन तुने तुम अनर्थ कर दिया क्या तुम्हारा उस नाम पर राइट्स है राइट्स नहीं प्यार और उसके साथ जिम्मेदारी गुड़ मोर्निंग दिधी गुड़ मॉर्निंग भाई गुड़ मॉर्निंग दिधी दिधी गुड़ मॉर्निंग दिधी मुवी देखी हों नमस्ते sister इसी सिस्टर बोलाएट जान से मार दूगी हाँ नी तो तुछे मैं मेरे चेहरे से क्या बहंजी लगती हूं सॉरी sister खाना खाता है या घास इप companion.. आँदोशलि मैदोशलिक गुड़़ दिधी पागल हो गई हो तुम सब इतने जोड से चिलाई मैं डर गई मेरे चहरे पर दीदी लिखकर पैदा किया था क्या हुआ तुम्हारे भाई ने कुछ कहा वह तो मेरा भाई लगता भी नहीं है सच को वह तो यम है कॉलेज में जिसको देखो वह सिस्टर सिस्टर बोल रहा है तौचर कर दिया है मुझे आप बस हस्ती रहें जा रही हुआ है कभी तो कोई ऐसा मिलेगा जो भाई से नहीं डरेगा देखना उसके साथ भाग जाओंगी फिर मत कहना मैंने बोला नहीं सुनो तुम्हारे मुझे ऐसी बाते बिलकुल अच्छी नहीं लगती कुछ दिन पहले सम्मुंदर किनारे एक घटना हुई थी जिसमें एक इनसान की लाश मिली थी पुलिस इस घटना की चान बिन कर रही है यह बिकार के नहीं उस देखते रहते और मुझ पर पाबंदी लगाते अच्छा है शायद उसके बारे में कुई जानकारी मिल जाए मैंने बोला और हो गया यस भगवान जी मेरी एक और हेल्प कर दीजिए मेरा भाई कहीं बिजी हो जाए और मैं अकेले हैपी हैपी कॉलेज चली जाओं ओके अब फ्री में नहीं हां दो नारियल चटाऊंगी मेरी एक चापूरी कर दो पीस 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 बाई रजिस्ट्रेशन करने से मना कर रहा है कौन सी जगे शूपूरा में ना वहां के लोग है सर अच्छा वो ठीक है बहन को छोड़ कर आता बाई वो थोड़ा अर्जेंट ह ठीक है अक्षरा हां मुझे कुछ काम है मैं तुम्हारे साथ नहीं जा रहा हूँ समलकर कॉलेज जाना ओके भाया येस मा तुम्हारी बेटी आज फाइनली स्वतंत्र हो गई वोल फ्रीडम आपको पता है मा मैं जो मांग रही हूं वो सब हो रहा है अच्छा तो जरूर आज कुछ होने वाला है देखो वहां क्या मा आप भी ना इतनी मुश्कल से आज एक चांस मिला था भाई का मन बदल जाए उससे पहले मैं यहां से गायब हो जाती हूं थैंक यू कृष्णा थैंक यू सो मच रोज ऐसे ही मेरी इच्छा पूरी करते ना मैं रोज तो नारियल जड़ाऊंगी ओके ठीके ना मा क्या हुआ इसलिए मैं तुम्हा केला नहीं चोड़ता जबी चोड़ता कुछ करबड़ो जाती है गुना भाई प्रोग्राम कैंसल कर दो ठीक भाई है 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 बाई भाया बाई भाया कि इसके लिए साही मर्द यहीं है कि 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 पीछे पीछे आओ जीजा जी आओ आई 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 अैं चली आई जीजाजी आए जीजाजी आई आई नाई तुम लोग मुझे जीजाजी क्यों दू यहां पर हमारी एक बहन है उसके साथ रिष्टा जोड़ना है एलो जीजा जी तो शर्म हो गे तुम सब का इस्क्रूड हो गया क्या कि अ I क्या हुआएवगगा नीजानक ιοसद淮 क्या व का इस्क्रूड कुछ गुम सब जीजान쵹 बहुआब। जटका लगा ना मैं तो बता रही थी कि वहां लिखा है सब के प्यारे जी-जा-जी हाई आइम अक्षिरा चला है है अरे हलो लगता है बहुत आटिट्यूड है तुम्हारे अंदर हां ऐसा क्या खाते हो बताओ तो एकदम पॉफेक्ट हो थू ओए कि यह सुधीर यह सर सुजीत के बारे में मालूम करना है उसके जी-जा को बुलाओ ओके सर एक दिन सुजीत जखम के साथ घर आया सर पूजने पर पता चला की अक्षरा उससे प्यार करती है यह अब आए अब आए एसे फॉलो क्यों कर रही हो अब सब के जी-जा जी पर लाइन मार रही हूं यह अब तुम बस मेरे प्यार को फील करो थोड़े दिन बाद तुम्हें भी उचसे प्यार हो जाएगा तूब प्रिया spirit जैगी नचे के लेन जगिये यह यह जागी लेक्षा हेग Springs कर दो कर दो कर दो कर दो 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 कर दो कर दो कर दो कर दो में यू anál razli तो यह जीजा जी बहुत जल्दी जा रहे हो थोड़ा समल कर कहीं शर्ट फटता जाए तो कोई बात नहीं अगर भाज आया जाया ना था तब से बज़े गूर क्यों रही होतों क्यों नजर लग गई क्या जानू नजर उतारती हूं इसकी नजर उसकी नजर कॉलेज में सभी की नजर तू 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 दो मिनट चुपने रह सकती जब देखो पकवास करती रहती हो लगता है तुम्हारी माने बहुत केसर खाके तुम्हें पैदा किया तभी इतने गोरे चिट्टे पैदा हुए हूं इसलिए मैं तुम्हें पटा रही हूं तुम्हें खराब है क्या पास आके किस करके देखो बता चल जाएगा यह तो दिमाग से पूरी मेंटर है ओ सुनो इस पूरे कॉलेज में तुम्हें एक जीजा हो और एक ही दीदी है रिष्टा जोड सकते हो ना एक बकवास बंदकर बिना सेंस की बाते मत करो क्या सेंस यार अक्षरा तुझे पूरा लाइन दे रही है वो डीप में घुज गई है सही है बाई यह तम पती जैसा फिल दे रही है तू बोल दे रजिस्ट्रेशन के लिए तयार हो जाएगी हाँ यार जितना दूर जाता उतनी मेरे पास आ जाती है वो लड़की समझने की कोशिश ही नहीं कर रही है लगता है अब उसे एक दोस्त की तरह मुझे समझाना पड़ेगा बोलना पड़ेगा कि वो मेरी सिर्फ अच्छी दोस्त बन सकती है कॉलेज में हम लोग पढ़ा ही हुआ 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 है कंपनी चाहिए क्या है छोड़ हुआ है हम जैसा बोलते हैं वैसा करो सच में छोड़ देंगे प्लीज सामने से हर्चा हटो कहाना प्लीज जाने दो तुम यहां पर तुम कैंपस में नहीं दिखे तो मैं क्या बहुत है लवर तो यह हीरोगिरी दिखाएगा डेख्यार में जहगडा नहीं जाता हूँ हमें मेरी कॉलेज में पढ़ते हैं यह मेरी दोस्त है तो क्या कर लेगा मुझे छेडा तो इसे गुसा आया मतलब मुझे पसंद तो करता है मैं तिखाए नहीं दिया तो जहां मन करेगा वहां पाहुच जाओगी ठीक है आज के बाद हम तोनों फ्रेंड्स है फ्रेंड्स चलो शिरुवात तो हो रही है फनाल यहीं सही फुल फ्रेंड्स फुल क्लूस फ्रेंड्स थैंक्स ओके अब तो खुश होना हां सुजीद एक मिनिट हां ओके तुम्हारी पज़े से सुजीद मेरे साथ कॉले जा रहा है सिस्टर पाठी कर लो सुजीद पर हाथ उठाएगा बापरे नालायक थैंक्स बोलने गई थी अब हम चलें अक्षरा एक्चुली मैं तुम्हारे साथ कॉफी शेयर करना चाहता हूं थैंक्या सुजीद अरे पपरे कॉफी बोल रहा है कॉफी मतलब स्ट्रोंग कॉफी हां अरे कहीं ये कुछ और तो नहीं समझ बैठी कॉफी शेयरिंग का मतलब कुछ और तो नहीं है तुम ऐसा क्या सोच रही हो एक्चुली मैंने परसों यूट्यूब पर एक वीडियो देखा था कॉफी पीने से दूसरी दूसरी दुनिया में चले जाते हैं अब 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 हम क्लोस फ्रेंड्स बने हैं तो मुझे कोल्ड कॉफी यह लड़की भी बहुत बिगड़ गई हो तुम यह सब कुछ इस फोन की वज़ए पता नहीं क्या क्या दिखती रहती हो एक बात समझ लो आज से जो बोलूंगा वो करना पड़ेगा पहले यह फोन इस्तमाल करना बंद कर दो अरे अरे फोन क्यो फीग दिया जाने दो तुमने कहा ना तो फीग दिया पूरी मेंटल है यह तो और क्या करना है बोलो तो इससे बहुत सोच समझ कर बोलना पड़ेगा अच्छा सुनो तुम्हें रोज एक घंटा योगा करना पड़ेगा ताकि तुम्हारा मन थोड़ा शांद रहे मैं तो बच्पन से योगा कर रहे हूं भाया ने यह आदत डलवाई ओ वेरी गुड यह तो अच्छी बात है इसके साथ साथ तुम्हें रोज मंदिर जाना होगा इसे दिमाग और दिल दोनों कंट्रोल में होगा अरे सुजीत मेरा तो घर ही एक मंदिर है रोज सुभा पूरे एक घंटा में भाया के साथ बैटकर फुचा करती हूं ठीक है एक काम करो किसी भी लड़की के रिए माई किताब की त सुजीत तुम मुझे डाटते होना तो अच्छा लगता है हाई तुम यहाँ पर कैसे कल तुमने कॉफी शेयर करने को कहा था ना इसके है आगई आज कॉफी शेयर करें अरे तो क्या घर पर आ जाओगी क्या वह यहां से पापा देख लेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी यह तो डरता भी है मतलब कॉफी नहीं प्येंगे कॉफी नहीं पिएंगे क्या अरे मैं आता हूँ ना तुम जाओ ओके अरे जाओ ना क्या बात है जीजा जी सुना है अमारी बेहन घरते का गई थी अरे बाहर जा भाई देखने कैसे गूम रही आसा चो पड़ाई भिर्यान दे जाओ चल्जाओ जाओ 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 याँसे ने आजाओंगी मैं आरे इंग आरे इंग मैं तुमसे बोल रहा हूं जाओ तुम बहार के निया बहुत अचन काम है तुमसे यह जाओ अक्षरा तुम यहां क्या कर रही हो कॉमन सब्जेक्ट यहां कुछ भी डाउट है तो बाहर जाए करो प्लीज गो आउट क्या है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है क्या हुआ पहले अपनी जिप्तों लगा लो जानो प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम क्या हुआ सुजीत मेरे पीछे पीछे भाग रहा था इसके साक्षी तुम हो तुम्हारे लिए ये बादल और आसमान दोनों साक्षी हैं अम आवस का चान सिफ तुम्हें ढूंडता है हवा में भी लकीरे थर्ती और आकाश कभी आपस में मिल नहीं सकते ऐसे चुपचा पस देखते रहोगे क्या इसकी बात को सच कर दोगे क्या तुम जो सोचते वो तुमने बॉल लिया अब इस बारिश से बचा कर मुझे लाइट हाउस तक लेकर चलो इस चनम में तो तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ने वाली ठीक है ना क्या हुआ आपकुछ बोल क्यों नहीं रहे हार जाने का डर लग रहा है क्या चलो वाओ येए वाओ आर जी साव दो एकर जमीन पूरी मेरे दादा जी की है सुर्य गार्डन सिटी और ये एक एकर जमीन समुद्र के नारे आपसे ज़रूरी बात करनी है चीक है गुना तुम कुछ बोल रहे थे क्या है भाई वह अपनी बेहन किसी के साथ क्या बाक रहा तुम सच करा भाई उस दिन कॉलेज में जिसने हाठ डाला था आप पर तेरा कॉलर क्यों पकड़ा तुझे समझना चाहिए कोई बात मेरे तक नहीं पोछनी चाहिए दोनों एक दूसरे को भूल जाया ऐसा कुछ कर ठीक है भाई समझ क्या मेरी बाथ कि और समझाओं समझ क्या बाई गुञाओं वही आखिर ये कर कह रहा है कर क oll आ आखिर नगसे के राभी आखिर ये नगसे विताव खिए एल आखिर गह ङरे गड़ है कर दो, हम दो वार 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 वा एक बात समझ लो प्यार करने उसकी पहन आई थी और मुझे उससे प्यार हो गया है अब हम दोनों को परवाला भी अलग नहीं कर सकता पता नहीं उस लड़की ने मेरे अंदर क्या देगा मिलते ही मुझे प्यार प्यार करने लगी जैसे उसके भाई को पता चला तो उसके भाई ने चांद से मारने की धमकी देती अगर तुम्हें कोई हेल्प चाहिए तो मुझे बता देना हमारे बीच को जगड़ा नहीं है किसी का भी भाई ऐसे ही रियक्ट करेगा और उसके भाई के एमोशन को मैं गलत नहीं बोल सकता हूँ तुने सुजीत के बारे में जितना बताया उससे तो वो शरीफ लग रहा है लेकिन वो अक्षरा को आवाइट क्यूं कर रहा था उसकी वज़े मैं ही हूँ सर मेरी वज़े से सुजीत की फैमिली में डिस्टरबेंस चुरू हो गया था भाईया यहीं रोग देजिए सुजीत यह देखना अभी तक देखा नहीं क्या सोच रहा है तू इससे देख कैसा है अच्छा है ना यह चिटफंड के पैसो से लिया है तुम्हारी बहन के लिए तुम दोनों के लिए लेने गई थी लेकिन यह नेकलेस देखने के बाद मेरा मन बदल गया और वैसे भी शादी के बाद अपने घर जली जाएगी तुम्हारी आखे इतनी लाल क्यों है कुछ नहीं मा बाहर से आया हूँ ना आखों में दूल चली गई मैं नेकलेस उसे दिखा कर आती हूँ अरे कहा है वो ए सुजित कहा है तुम्हारी दिदी पूरे घर में दिखाई नहीं दे रहे कहीं चली गई क्या बिना बताया चले गई टाइम की परवा ही नहीं है कितनी लापरवा है ठीक है बाद में दिखा दूंगी बात है सीमा डिली हमेशा टाइम पर ही जाती है यह सब देखने के बाद सुजीत का प्यार से विश्वा सोटके असार उसे लगा कि प्यार में सिर्फ तकलीफ ही जेड़नी पड़ती है इसलिए वो अक्षरा से दूर भागता रहा सुजीत की वजए से मेरे और उसके परिवार की दूरी कम हुई सर एस सुजीत जल्दी से मैं तकलीफ होती है तुम्हें अपनी पती की परवाँ है वह अपना ध्यान नहीं रख सकता क्या ठीक है वह तुम्हारा पती है पर मैं भी तुम्हारी मां हूं हुआ हुँ क्यान रखा करो कि तुम्हारे पिताजी आ गया है उनके साथ चली जाना जाना जब देखो तब जिद करती रती है हमारी बात नहीं सुनती तुम भी नमा कमाल करती हो पापा तो मेरी शकल भी नहीं देखना चाहते क्या बोल रही हो मुझे देखके बोलो और नहीं तो क्या मा दस दिनों से देख रही हूं मेरे सामने तो पापा आते भी नहीं है अब क्या बोलोगी तुम है बाप बेटी के बीच मैं ही पीस रही हूं नहीं नहीं मैं ही पागल हूं पापा मैं तीडी को ड्रॉप करके आता हूं ए सुझीत आप बोली ना बचपन से उसके नाम से कुछ सेविंग किया है और एक फ्लेट लिया है मैंने उसके नाम से ये डॉकुमेंट्स उसको दे देना हालो हाँ मैं ठीक हूं तू बता कैसा है लोग कहते दे कि प्यार अंधा होता है ये बात अब समझ में आई जिससे प्यार करते हैं उसके लिए सब को छोड़कर चले जाना पागलपन होता है मैंने शादी कर ली और ये बात ममी बाबा को बताई भी नहीं थी लेकिन आज मुझे समझ में आ रहा है कि वो मेरे लिए कितने इंपोर्टेंट है मेरी जैसी पर मुझे पुरा नहीं लगा वैसे इतना गुस्सा कियो मुझे ही तो पकड़ा ना अरे किसी आजनवी को थोड़ी ना पकड़ा तुम तो मुझे तुम्हे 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 क्या का मैं मुझे एक मिठा अब ठीक है टेंशन खटम ऐसा करने से टेंशन खटम हो जाती है यह बताने के लिए हम पर आयो नहीं नहीं एक सीरियस बात करनी थी अच्छा तुम उस तरफ देखो मैं बताती हूं अच्छा ठीक है मैं ही पलड़ती हूं तुम्हारी नजर में मैं एक नक्चड़ी लड़ की हूं है ना बहुत शरार्ती भी हूं बढ़बर करती रहती हूं सरफिरी मेंटल पागल यहीं सोचते हो ना कोई लड़की किसी लड़के के पीछे भागेगी तो सभी यही समझेंगे लेकिन मैं यह करके बहुत खुश हो सुजीत जस्पिकस अफ यू क्यूं किस लिए लेकिन उसकी लाइफ में एक स्पेशल बर्सन होता है जिसके साथ वह सब शेयर करती है मेरे लिए वो तुम हो सुजीत और अभी के लिए नहीं हमेशा के लिए लाइफ लॉंग अगर यह बात अभी नहीं बताऊंगी तो कहीं मेरी सांसे ही ना रुक जाए आई लव यह बो प्यार करने से पहले उनके बारे में सोचना चाहिए ना प्यार में अंधी मत बनो तुम तुम्हें पहले अपने परिवार वालों के बारे में सोचना चाहिए इसलिए आज की बाद मेरे पीछे इस तरह पागलों की तरह मत आना जाओ वाह! वाह! पाओ! लग लग वपते वसा नह वाल विंद वाल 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 झाल! तुम ही ने कहा था ना कि धर्कियों राकाश का मिलन नहीं होता यह जो बारिश है उनकी मिलन की वज़ासे हो रही है अब जीऊंगी और मरूंगी तो सिर्फ तुम्हारे साथ विशाखानगर में जो हत्या हुई है पुलिस उसकी तहकिकात बड़े ही जोर शोर से कर रही है यह अत्याए जेवी ने क्यों किया है पुलिस डिपार्टमेंट इस बारे में कुछ भी नहीं कह पा रही है आखिर इसकी वज़ा क्या है आए दिन ऐसी घटना है तो होती रहती हैं सर हम लिखते रहते हैं और आपको भी पता है तो इस मामले में पुलिस क्या कहना चाहेगी सर गले में टैग हो और हाथ में माइक हो तो जो दिल में आए वो बोलोगी जो भी पूछना है सीधे पूछो अब और क्या करूं सर आरजी केस के मामले में आपके डिपार्टमेंट ने प्रेस के सामने एक भी एविडेंस नहीं रखा मतलब ये केस अब तक सॉल्व नहीं हुआ है तो फिर ये बताए उस साइको आरजी को अब तक कोट में पेश क्यों नहीं किया गया आप ऐसा क्यों सोच रही हो कि आरजी साइको है जो अपनी बहन से जान से जादा प्यार करे पर दुश्मनों पर जानवरों की तरह तूट पड़े उसे क्या कहींगे सर शाइको ही बोलेंगे न जिसने अक्षरा का नाम अपने हाथ पर लिख दिया था उसका हाथ उसने जला और राक्षस भी एक तरफ इस केस से संबंधित गवाह हॉस्पिटल में जिन्दगी और मौत से जूज रहा है और दूसरी तरफ पोस्टम रिपोर्ट और फॉरेंसिक लैब रिपोर्ट्स नहीं आई है यह सारे रिपोर्ट्स आने के बाद आरजी साइको है या नहीं यह को तो फिर हम इस केस को डिले क्यों कर रहे है सर एक बात बता है सर राम ने सुरुप नखा कि नाक काट कर भेजा वो गलत था या सही था लड़के थी सर गलत था ही पर राम ने ऐसा क्यों किया या जाने बिना रावन सीता को उठा कर ले गया वो गलत था या सही था गलत था सर फिर रावण के कबजे में जो सीता थी उस पर रावण की परचाई भी नहीं पड़ी फिर भी राम ने रावण को मारा ये सही था या गलत था सही नहीं था सर सुर्फ नखा ने रावण को सही बात नहीं बताई सिर्फ ये कहकर कि राम ने मेरी नाक काट दी उसने रावन को भढ़काया ये सही है या गलत गलत है सर ये तो बहुत बढ़ा अद्निया है लोग कितनी किताबे पढ़ते हैं लेकिन छोटी सी बात को नहीं समझते हैं सर अच्छाई और बुराई हर इंसान के अंदर होती है हालात की वज़े से इंसान जो नेने लेता है उसी के आधार पर इंसान सही या गलत होता है लड़की जब 16 वरस की हो जाए उसे तीन साल के अंदर जवान लड़की को ये सोचकर घरवाले उसके लिए लड़का डूना अपना करता में समझते हैं अगर माबाप लड़की के शादी के बारे में लापरवाई करें तो उसके दोशी लड़की से ज़्यादा उसके माबाप होते हैं एक परिवार में ऐसा ही हुआ अगर एक बार जवान लड़की घर की देलिस पार कर दे तो सब कुछ परवाद हो जाता है इसलिए लड़की के जवान होते ही उसके लिए अच्छा रिष्टा दे कर उसकी शादी कर देनी चाहिए ऐसा हर माबाप को करना चाहिए यही इसका एक उपाय है अपने वेद और काल को छोड़कर इंसान बहुत दूर निकल गया है तुम बहुत पीछे जाके सोच रहे हो बेटा लड़की जब सोला बरस की हो जाए उससे तीन साल के अंदर जवान लड़की को यह सोचकर घरवाले उसके लड़का डूनना अपने करता पे समझते हैं माबापको समय रहते हैं लड़की के शादी कर देनी चाहिए वेद और काल उम्र यह सब कुछ धर्म के डोर से बढ़ाएवा जब उम्र हो जाती है तो सभी चार बाते करते हैं लेकिन जिम्मेदारी हमारी है आजादी बहुत देदी अब रिष्टा देखते हैं मैं करता हूँ कुछ मैं करते हैं तुम्ही ने कहा था ना कि धर्तियों राकाश का मिलन नहीं होता यह जो बारिश है उनकी मिलन की वज़ा से हो रही है अब जीऊंगी और मरूंगी तो सिर्फ तुम्हारे साथ अरे बाप रहे हैं कहा है सौरी सुझीट को दे दो सुझीट को दे दे सुझीट सुझीट को प्रपोस किया था मैंने कुछ ज्यादा ही कर दिया सुझीट को प्रपोस किया था मैंने कुछ सुझीट को प्रपोस किया था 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 क्या मजाक हमेशा मजाक ही सूचता है तुम्हें देखो हमारे चाहे कितने भी जन्म हो जाए हमारा प्यार एक नहीं हो सकता क्या कहा क्या का मुझे देख कर बोलो बोलो उसे मना कर रह हुझ क्या कर यह कर रही हो कर लो कर दो कर दो कर दो कर दो देखो तुम्हारी वज़े से मेरी चूड़ियां तूड़ गई है अब तुम्ही खरीद कर दोगे वरना मैं घर नहीं जाओंगी ठीक है चुड़िया खरीद दूँगा पर दोबारा पीछा मत करना मेरा वरना दान तोड़ दूगा चला बठाओ सपने दिखना बन करो और दोबारा ऐसा मत करना ठीक है ओके पाई मैं आटो में बैठों तब तब तक तुम यहीं पर रहना ओके अरे जाओ बाई अठीक है बाई जाओ बाईया यहां पर कैसे बाईया लानकम यहीयृ मैं रोज देख रहे हूं भया आपके अंदर का राक्षस ना बढ़ता जा रहा है अग्षरा ऐसा कियों बोला पता नहीं आप पास होते हैं तो मुझे बहुत डर लगता है होस्त्मार्यम रिपोற आगय है सर् कि अब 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 अच्व कि मुझे सुजीद के बारे में और जानकारी चाहिए उसके सारे दोस्तों को बुलाओ कुछ प्रेश्ट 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 तुम सब को पता है अच्छी तरह पता है कि वहाँ क्या हुआ था वहाँ जो कुछ भी वहाँ वह अचानक नहीं हुआ पक्का प्लान करके हुआ तुम्हारे दोस्त और उस लड़की से संबन्दित हर जानकारी मुझे चाहिए हमें मारिया मत सर वी अर जस फ्रेंड्स इससे ज़्यादा हमें कुछ भी पता नहीं है तुम्हें नहीं पता? सच में नहीं पता? मैं कुछ बताना चाहता हूँ सर शायद आपके काम आ जाए हम बोलो सुजित अक्षरा को पसंद नहीं करता था लेकिन अक्षरा सुजित के पीछे पड़ी रहती थी और इसी घलत फैमी में आरजी ने सुजित पर अटेक करवाया सुजित… आरज़ चलमा, असरे बोलो, प्लादे.. चल पिला पिला दे पिला दे डाल मुह में चल भाई चल अपना काम तो हो गया सही कहा हुए चल पिले बढ़िया से अरे आर जी का आजमी आया रे चल देखते हैं क्या बात है आजा चल की जटते हैं अब हो गया बोलपिला के नाव में छोड़ दिया अभी तक मचलियों का आर बन गया होगा अरे यह नाव तो वापस आगई कि अभी तो नाव उदर छोड़के आये थे फिर यह अपने आव वापस करसे आ गई हुआ है वाई नाव में कोई नहीं है यह क्या है उधर जाकर देख और तू इधर देख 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 आज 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 अगर वो नहीं मरेगा तो हम सब मर जाएंगे फूंड उसे यहाँ बहाँ उसा भीवी घया वाख प्प्राइ। ंट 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 ं ं झर खिए रहाँ है जयाँ उस वक्त सुजीत को मैंने ही बचाया और मैंने ही हॉस्पिटल में एलविट कराया था सर सुजीत के बारे में सोचकर अक्षरा टेंशन में आ गई थी वो हॉस्पिटल में मैंने ही उसे बताया कि अख्षिरा है किसे डूढ रही हूं तुम सुजीद को क्या वह एक हफ्टे से होस्पिटल में है क्या तुम उसे ना डूड़ो तो ही उसके लिए अच्छा होगा कम से कम जिन्दा तो रहेगा कि सुजीद होस्पिटल में यह सुनकर अक्ष्रा को बहुत दुख हुआ सर यह सब कुछ उसके भाई ने करवाया है यह वो समझ गई थी क्या बात है लक्ष्मी चिप्स खा रही हो हाँ अंटी ऐसे कुछ भी मत खाया करो हां हां ड्राइफ फ्रूट को रात में भीगो कर सुबव से खाया करो बच्चा सुन्दर होगा ए लक्ष्मी तुम सस्रॉल क्यों नहीं जा रही हो यहां पर आए हुए बहुत दिन हो गए है लड़की का पहला बच्चा मायके में होना चाहिए यह कहीं भी रहे तुमें क्या अरे मा पहले बच्चे के समय आप कहां पर थी और कहां रहती मैं में होना चाहिए चाहे कोई भी लड़की हो उसका पहला बच्चा मायके में होना चाहिए क्या यह बात हमारी दीदी पर लागू नहीं होती है बोलिए ना मा मुहले भर को आप सलाह देती हैं लेकिन अपनी बेटी को जान बूच कर भूला रही है अब अरे सब मर गए सोच कर चली गई थी ना अगर हम सलाह मशुरा देंगे तो वो सुनेगी क्या हमारी बात सब कुछ छोड़ कर गई है न पापा ए क्या है जो मन में आया बोले जा रहा है तू दीदी ने कौन सा गुनाह कर दिया मा बचे से प्यार किया उससे शादी कि इस बासे दो खुश होना चाहिए और अगर वो दुखी है तो हमें भी उसके दुख में साथ होना चाहिए मा मै सिर्फ सच बोल रहा हूं मा वह खुश है इस बात का दुख नहीं है हमें उसके खुशी के लिए हमने क्या खोया है तुम्हें पता है क्या उसको जनम देने के लिए तेरी मा मौत तक से लड़ गई थी साथ बच्चा घूम गया है बहुत क्रिटिकल कंडिशन है ऑपरेशन करना होगा मुझे चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने बच्चे को जनम दूंगी उसके जनम लेते ही है खुशी के मारे एक दम से पागल हो गई थी बीस सालों तक इसी घर में पनी बढ़ी वो हर जगह उसी की यादे चुपी हुई है सारे रिष्टे नाते तोड़ कर चली गई उसे जरा भी तकलीफ नहीं हुई यहां तक अपने मा की गर्ब का ऐसान तक नहीं माना उसने आसपास के लोग रिष्टेदार हमारी परवरिश पर आज भी उंगली उठा रहे हैं हम किस दर्द से गुजर रहे हैं हमें ही पता है सब कुछ भूल जाएंगे लेकिन इस बात का दुख हमेशा रहेगा कि हम उसका करने अदाद नहीं कर पाए जब तक जिन्दा रहेंगे दर्द बना रहेगा कैसे भूलेंगे हम जितना दर्द आपको है पापा उससे कहीं ज़्यादा दर्द हमारी दीडी को है आप उससे प्यार से बात करेंगे इस बात का वो इंतिजार कर रही है सजा देने वाले से बड़ा माफ करने वाला हुदा ही आपने ही सिखाया था और मुझे यकीन है कि आप बड़े दिल वाले हैं पापा बेटा यह रिष्टा बहुत अच्छा है हमारी किसमत खुलने का समय आ गया ठीक है पापा नमस्ते जी नमस्ते बैठेए लड़के का अमेरिका में MS हो गया है कुछ दिनों पहले जॉब भी मिल गई लड़के की परवरिश बहुत शिद्दत से किये आपकी बेहन को हमारे कोई तकलिफ नहीं होगी लड़की बहुत अच्छी है ना अहां पापा अरे देख वो ही है मा उसे तयार करके लिया ठीक लड़की का तयार क्या हो ना हमने उसे देख लिया है आगे के बाद हम लोग कर लेंगे ठीक है ना बेटा ठीक है मा सवरस्मों रिवासे हो तो सबको इस बाद में खुशी होती है मैं ये शादी नहीं करूँगी चुपकर क्या बोले जा रहे है तो पापा लड़की को तो ये रिष्टा पसंद ही नहीं है एक बात पुछू है जी सर आपने अपने बेटे को ये क्यों नहीं सिखाया कि शादी का फैस्ता बड़े करते हैं मेरे बेटे को ये सब अच्छी तरह पता है लेकिन किसी और को कि आप फिकर मत कीजिए शादी के तैयारी कीजिए सुजीत का नाम मेरे दिल पर लिखा है सुजीत को आप मुझसे दूर नहीं कर सकते अब वो मेरे साथ हमेशा रहेगा अब क्या करेंगे आप बेटा ये आपका पारिवारिक मामला है आप असमें बात कर ले माफ करना बेटा घर का बेटा अगर नहीं माने तो कुछ नहीं जाता लेकिन अगर लड़की नहीं माने तो हर किसी से ताने सुनने पड़ते हैं सर्फ रिष्टे की बात होती तो कोई बात नहीं थी लेकिन अब बात दिल पर नाम लिखने तक आ गई है अब इसके आगे हम क्या क्या सकते हैं आप भी देखिए कि गावं में ये बात पहले ना बस अब आप संसकारों की बाते मत कीजिए हम निकलते हैं बश्पन में मुझे जो भी पसंद होता था सबसे पहले आपको पता चलता था तो पिर मेरे प्यार के बारे में कैसे नहीं पता चला हां आप चाहें कितने भी लड़के ले आएं मैं शादी तो उसी से करूंगी मैं जीऊंगी और मरूंगी तो सुजीत के साथ और अगर आपने अपनी जिद नहीं छोड़ी तो अभी मर जाओंगी जाकर मर जाओ रागाओ मेरी बेहन किसी के साथ भाग जाए इससे बहतर है कि वो जाकर कहीं मर जाए मैं परदाश्ट कर लूँगा अक्षरा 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 ने जहर पी लिया यह बात हम लोगों ने उसे पता ही थी अरे सुजित यहां क्या कर रहा है अरे तुमसी बोल रहा हूं अक्षरा ने जहर पी लिया हॉस्पिटल में है उसकी जान खत्रे में है मुझे मालूम था कि यह सब होगा प्यार को निभाना असान नहीं है इसका कोई फ्यूचर नहीं है अक्षरा से बात करेंगे तब ही यह प्रॉब्लम सॉल्व होगी सुजीत ने अपनी दीदी की गुद बराई के लिए अपने माब को मना लिया था सर गुद बराई के बाद सुजीत ने अक्षरा से मिलने का फैंसला किया था बेटी क्या हुआ बेटी तुम्हें दर्ष रूरू हो गया क्या सुनीजी जल्दी आये इसे दर्द हो रहा है मैं समालती हूं आप जल्दी से हॉस्पिटल में फोन कीजिए कि मां आप मां आप मां इसके बाद सुजीत अक्षरा से मिलने गया आगे क्या हुआ वो मुझे पता नहीं सर हलो बुड मॉर्निंग सर क्या हुआ क्या हुआ क्या है इस केस में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन से सर आई निट सम मोर टाइम कॉम्प्लिकेशन से आपको क्या लेन देना है गवा वगेरा सब कुछ बराबर है ना जल से जल इस केस को क्लोज करो समझ में आ रहा है ना और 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 गवा नहीं होने की वज़ा से केस को अगले शुकरवार तक स्थागित किया जाता है तब तक मुल्जिम आर जी को रिमांड में भेजने के लिए पोलिस डिपार्टमेंट को ये आदेश जारी किया जाता है स्थाइप लोता है नहींत सपा जो और आएगा सिस्टर इदार आए जैन सर आर जी क्या आदने को होश आ गया है सर होश में आ गया है गाड़ी स्टाट करो गुनाह अर्जी साब आपकी बेल मंजूर हो गई है मुबारक हो नहीं उस दिन वहां पर जो भी हुआ उसके बारे में लोग अलग अलग बाते कर रहे हैं लेकिन मुझे लगता है कि वहां क्या हुआ था सिर्फ तुम जानते हो और वहां क्या हुआ था यही जानने के लिए मैंने तुम्हें बचाया है आखिर उस दिन क्या हुआ था उस दिन क्या हुआ भाई अचानक आदे मतया से मिलना होगा बाई आप दोनों में 36 का अकड़ा है और अकेले उससे मिलने जाना ठीक नहीं होगा उसकी वज़ा से हमारे खांदान पर दाग नहीं लगे और उसकी शादी मैं ही कराऊंगा बच्पन से कितने सपने देखे हैं कि मैं उसे अपने हाथों से विदा करूंगा वो तो मैं करूंगा ही मतया तुमसे कभी मिलूंगा मैंने सोचा भी नहीं था मेरी एक बहन है और मेरी बहन मेरी जान है उसकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करने के लिए एक बार भी नहीं सोचता और मेरी बहन ने भी मेरी कीची लक्षमन रेखा को कभी भी पार नहीं किया अब वो एक लड़के से प्यार करती है और अब मेरे खिलाफ ही बोलती है वो उसके लिए पागल होती जा रही है उसको तुम डराओ मारो मैं नहीं जानता मुझे मेरी बेहन चाहिए बस मुझे उसके जिंदगे चाहिए बस जो बोलोगे दूँगा जो मागोगे दूँगा बस मेरी इतनी बदद कर दो मैं तेरा दुख समझ गया आरजी मेरा दंदा है समुद्र की मचलियों को पकड़ना और इंसानों का कतल करना मैं पैसों के लिए किसी को भी मार सकता हूँ तो जिंदा मत कर यह बात ने सुजीद को बता कर उसे बजाने की सोच रहा था मैंने उसको फॉलो भी किया था और उसी समय अक्षरा सुजीद से मिलने के लिए बहाँ आई सुजीद सुजीद यह सब मेरी वज़े से हुआ है मैंने कभी नहीं सोचा था कि भाईया ऐसा कुछ कर बैठेंगे इतने वाइलेंट हो जाएंगे बचपन से लेकर आज तक उन्होंने मुझे हमेशा बैस्ट दिया है फिर चाहे मुझे बालों के लिए हैर पिंट चाहिए हो या पैरों के लिए नेल पॉलिशी क्यों ना चाहिए हो सब कुछ उन्होंने मुझे लाकर दिया मेरी पसंद या फिर मेरी ना पसंद बिना कहीं ही वो हमेशा समझ चाहते थे लेकिन मेरे मन में तुम हो ये जानने के बाद भी पता नहीं क्यों वो मुझे तुम से दूर करना चाहते हैं इसलिए मैं भाया को बस बताना चाहती थी कि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती इसके बाद क्या होगा पता नहीं लेकिन मैंने फैस्ता ले लिया है तुम अपने नाम की तरह बहुत ज़्यादा खुबसूरत हो। जब तुम्हें पहली बार मैंने देखा, मैं तुम्हारे प्यार में बढ़ गया था। लेकिन प्यार को निभाना आसान नहीं है। उसका फ्यूचर नहीं है। इस सूरज के अंदर ना बहुत आग होती। उसके करीब जाकर ही पता चलता है। प्यार भी वैसा ही होता है। ये समाज प्यार को एकसेप्ट ना करे इसके बहुत सारे कारन हो सकते हैं। फिर जाए तुम्हारी फैमिली हो या मेरी फैमिली हो। अगर फैमिली प्यार को एकसेप्ट नहीं करती है तो वो प्यार की दुश्मन बन जाती है और फिर प्यार करने वालों के पास सिर्फ एक ही रास्ता बचता है या तो भाग जाओ या तो जान दे दो और यही प्यार की असलियत है मैंने कभी तुम्हें बताया नहीं मेरी भी एक बड़ी दीदी है जो किसी लड़के से बेबना प्यार करती थी पर हमारी फैमिली ने उसे सपोर्ट नहीं किया अगर मैंने उसे सपोर्ट किया होता तो वो आज हमारे साथ होती हमारा परिवार भी एक हैपी परिवार होता इस अब जनने के बाद मैं आखिर वो गलती कैसे दोहरा हूं तुम्हीं पताओ ना तुम्हें ये बात पता है हमारे माबाप को खुशी कब मिलती है जब हमारे माबाप हमारी शादी करवा कर हमें आशिरवात देते हैं तम मिलती है प्यार करने से रिष्टे बनने चाहिए ना कि रिष्टे मिटने चाहिए एक पिताब बड़े प्यार से अपनी बच्ची की सारी जिम्मेदारियों को पूरी करता है और फिर वो उसी बच्ची से दूर होका कैसे खुश रहेगा ये तो हो ही नहीं सकता तुम्हारा परिवार भी तुम्हें अच्छी जिन्दगी देना चाहता है तुम्हारी आखों में खुशी देखना चाहता है लोग भाई को तो भगवान मानते हैं भाई को दुश्मन मत मानों जो इंसान तुम्हें मारतेना चाहता है उसे ही तुम भगवान कह रहे हो लेकिन असल में वो भगवान नहीं है तुम हो मैंने तुमसे प्यार किया है तुमसे शादी करनी है तुम्हारे साथ चीना है बच्चे पैदा करने है तुम जो कह रहे हो शायद वो सही हो लेकिन प्यार का मतलब तो साथ रहना होता है ना कि शायद मुझे तुमसे प्यार नहीं करना चाहिए पूजा करनी चाहिए जिन्दिगी पर तुम्हारी पूजा करूंगी प्यार का मतलब यह नहीं है कि हार लड़की अपने बसंद के लड़के से शादी कर पाए मैं चलती हूं जा रही हूं मेरा भाई जिससे कहेगा मैं उससे शादी कर लूंगी सुजीद बाए अखशा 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 अख झाल झाल और फिर अक्षरा से विंती की सुचीतने तुम्हारे भाईन जो कहा है वो करो कैसे भी जगड़े खत्म हो जाए इसलिए मैंने सब कुछ फोन से शूट किया और आरजी को भेजा सुजीत को उसने वलत समझा ये उसकी समझ में आ गया और इतने में ही इतनी और तुम्हारे उस सा लुब्स तू जल्दी से आसे भागचा आरजीन अपने आपनी को बेजा तुझे मारने के लिए आपने खिए वाँ से आपने व्यक्त वाँ सी तोरू क mata ओड़ो है और ख़ो लिए बाँ! किरने बड़ो उ воспाद किल वश एखो विया साधी 1 आपगी कि झाे जोकी तुझे हैं से ए कारोकीста! सूजी सूजी जोड़ा लीज जोड़ा मैंन को उठाकर वो लोग ले जा रहे जोड़ा सूजी सूजी काटके बाग रहे हैं सूजी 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 मेरी बाशन अक्षर को छोड़ा ए्य प्लीज यार ईपू हम उता घ Aa उना कर सोजी zagण समय सह घच हूह एच्ष याण आ कर लые ह猜ा 510 ma literature ऑ़रो स्बदिज है जों पुर्ड- पुर पॉर्ड- जूर, स्ङीज जगलाव मुद जैयोंしょう ुँचिहु! आठे!!! आठे! उे पासबाव । आठे! आठे! ुचिИ! आठे!! बहुआ आंढ लग्ट और आयाँ आप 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 यह जय जए नही जिल गूम यह जा उनत नहीं चुछ कर दो Κोर्ए था कि घयरी एप अ प्रप्या कि एक का भिको कि ए घ को मछे में झांक ख़ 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 अगिष calls टुव distractions अगिष łान होँ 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 हांग मेरी बैंट किया, मेरी पैंट किया समुदर के किनारे ले गया है अब तो बहुत खुश होगे ना तुम्हारे बदले की आग ने तुम्हारी बेहन को खात्म कर दिए क्या हासिल हुआ तुम्हें मुझे मारना था तो मुझे मार लेते इस सबसे क्या मिला तुम्हें मैंने पहले ही कहा था तुमसे चाहे तुम कनविंस हो या ना हो मैं कनविंस हूँ या ना हूँ तुम चाहकर भी अक्ष्रा को मुझसे अलग नहीं कर पाओगे ये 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 ये! इस पूरे कॉलिज में सिफ तुम ही एक जीजाची हो और इस पूरे कॉलिज में सिफ मैं ही एक दीदी हूँ तो रिष्टा हो गया है अब जीओंगी और मरूंगी से तुम्हारे साथ जीओंगी से तुम्हारे से तörung विए एक दम जीओ ये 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 ये... उसी दिन मुतैया को मारते दा लेकिन आरजी ने अपने उपर केस क्यों लिया? वो मुतैया का इरिया था दिवाली के आने में कुछी महीने बचे थे आरजी जाकर मुतैया से मिला तब ही ये सारा प्लान बदल गया इसी लिए आरजी यहाँ जेल में रहा भाई को सजा हो गई आरजी ये सोचकर मुतैया आराम से बाहर घोम रहा था आरजी मौके की तलाश में था वो सच में उसे नहीं छोड़ेगा आरजी ये सोचकर मुतैया करनसुर करनसुर करनसु incidents करनस случае बहाँ dealing करनसे वा शुर लिए में अबते कर में रिए वो ये जड़िया है कि अब खुशो अब खुशो ना जब पैदा किया तो नाम हिज़द सब कुछ था मेरे पास क्यों छिल लिया मुझस सब पैदा होते ही मुझे मुझे क्यों नहीं मार दिया तुमने मैं अपनी बेहन को जिंदगी भर बेस्ट दुंगा बेस्ट दुंगा बोलता रहा आज ही नहीं हादों से मैंने उसे घट मकर दिया कोंसी कुछी मैंने दिया उसे कोंसी कुछी दिया कोंसी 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 मैंने अपन दिया कई दें, इंसाम जानवर बन रहा है, पर सचाई ये हैं, कि जानवर को धोखा, धोष, एहंकार, स्वार्थ जैसी चीजों के बारे में पता ही नहीं, कोई भी जानवर अगर शिकार करता है, तो सिर्फ अपने पेट के लिए, और जब पेट भर जाता है, तो वो चला जाता है, शिकार को वो अपने साथ लेकर नहीं जाता है लेकिन जब इनसान के अंदर जानमर पैरा होता है तो वो सोचता है उसे ये चाहिए, वो चाहिए इसी मौर्खता के साथ बिना सोचे वो फैसला लेता है और पिर ना जाने कितनी जिन्दिया बरबाद हो जाती है अगर इसे रोकना है तो इनसान को इनसान की तरह सोचना होगा और उसे सही निर्ने लेना होगा अगर ट्रश एर